नमस्कार साथियों, मैं अरुणवीर सिंह आप सभी का आपके अपने परिवार ITI Adda247 के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप जहां भी होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आगामी परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे। तो साथियों, जैसा कि आपको पता है कि इस चैनल के माध्यम से आपको समय समय पर हम अपडेट देते रहते हैं और हालांकि ये एक दो, एक या दो दिन पहले आई थिंक मुझे लग रहा है दूसरा दिन आज है, आज ये दूसरा दिन है और एक भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर यानी कि बार्क से आप लोगों में से कई बच्चों ने फॉर्म भी फिलअप किया हुआ और जिसकी क्लासेस डेली लाइव सुबह आठ बजे और शाम को सात पी एम पे चल रही है। साथ ही साथ में हमारा एक निचोड़ बैच भी आ चुका है। अगर आपने अगर अभी तक इनरोल नहीं किया है तो आप जाइए अड्डा का ऐप डाउनलोड करिए, वहाँ से आप निचोड़ बैच या फाउंडेशन बैच को ले सकते हैं। उसको बैच को लेने से पहले आप पहले आइए, आप वाई टी पे क्लासेस को देखिए, उसके बाद आप जाकर बैच को परचेज करिए। और परचेज करने के लिए आप कोड जरूर लिखिएगा वाई आठ सौ पैंतीस, जिससे आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आइए हम बात करते हैं इस बिंदु पे, क्योंकि बाबा बार्क यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर यानी जो आपका न्यूक्लियर पावर प्लांट की जो वैकेंसी आई हुई थी अप्रैल <clears throat> में, लगभग अप्रैल या मई में, तो उसमें जो वैकेंसी निकल कर बाहर आई थी तो लगभग इलेक्ट्रीशियन के तीन सौ निन्यानवे था, उसमें फिटर का ट्रेड का बहुत ज़्यादा था और लगभग सात सौ लगभग आपका फिटर ट्रेड का था भाई साहब उस टाइम छः सौ अंठानवे था और वो भी सीटें आपकी बढ़ गई है। तो मैं ये कहूँगा श्रीमान जी आप सभी को कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर और चूँकि वैकेंसी तो इंक्रीज कर रहे हैं, लेकिन भैया नंबर ऑफ फॉर्म बहुत कम भरे गए हैं। एज क्राइटेरिया अठारह से बाईस मांगा गया है। भैया मैं तो ये कह रहा हूँ कि जो रेगुलर पढ़ रहा होगा, डेली पढ़ रहा होगा, भैया मैं बता रहा हूँ कि आपका सिलेक्शन निश्चित हो जाएगा। क्योंकि देखिए सीट उन्होंने बढ़ा दिया फिर, और जब सीट बढ़ा दिया तो इसका मतलब फिर उन्नीस बीस जो भी बच्चे आएंगे यानी एक्स्ट्रा जो बच्चे आएंगे यानी कि उनकी भाग्य कुछ खुलने वाला है, यानी उनको नौकरी लगने वाली मेरे भाई। तो भैया मैं कह रहा हूँ कि अभी टाइम है, एग्जाम होने में लगभग डेढ़ से दो महीने लग जाएगा इसका एग्जाम। हम एग्जाम के बारे में भी आपको चर्चा करेंगे कब तक इसकी एग्जाम की संभावना बन सकती है। आपको भी पता है कि एक दिन कुछ दिन पहले ही इन्होंने एग्जाम सिटी का भी इन्होंने जिक्र कर दिया है कि कहाँ कहाँ पर एग्जाम कराएंगे। अब बस बचा हुआ एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड पे भी ये काम चल रहा है। जल्द ही आपकी इसकी मान के चले कि सितंबर लास्ट या फिर आप मान के चलो अक्टूबर के फर्स्ट या सेकंड, जो भी अक्टूबर सितंबर अक्टूबर के बीच में ही आपका एग्जाम निश्चित हो जाएगा भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का। तो आइए हम बताते हैं कि कितनी कितनी सीटें बढ़ी हैं। और आप देख सकते हैं कि हमारे पीछे दो चीज़ें लगी हुई हैं, ये पुरानी वैकेंसी थी और ये हमारी नई वैकेंसी थी। तो कैटेगरी सेकेंड में हम लोग आते हैं, स्टिपेंडरी ट्रेनिंग में आते हैं और सबसे ज़्यादा तो मेहरबान हमारे फीटर वाले भाइयों के लिए है, बहुत ज़्यादा इन्होंने इंक्रीज किया है। और लगभग मैं बता दूं आपको श्रीमान जी की एस सी के लिए चौंसठ सीट दिया है। वही मैं बात करूं अगर यहाँ पर यहाँ पर देखिए फिटर का है, यहाँ पर फिटर ट्रेड का है। तो यहाँ पर जो फिटर ट्रेड का है मेरे बच्चे, यहाँ पर एससी के छप्पन था और अब इसमें कितना हो गया? चौंसठ, यानी कि आठ सीटें बढ़ गई। कितनी सीटें बढ़ गई? आठ सीटें आपकी बढ़ गई मेरे भाई, ठीक है। और वही मैं बात करूं आपसे एसटी की, तो इसमें आपकी 45, उसमें कितनी थी? 36, यानी कि लगभग मान के चलिए कि सब में आठ नौ पाँच चार नौ आठ नौ दस ऐसे करके उन्होंने सीट को बढ़ाया। तो ओवरऑल हम अगर बात करेंगे तो बहुत ज़्यादा बातें हो जाएगी हमारे और आपके बीच में। तो आप मोटी मोटा समझो कि इन्होंने इंक्रीमेंट मतलब इंक्रीज कितना किया है। तो मैं बता दूं पहले फिटर की जो सीट थी छः सौ अंठानवे थी पुराने नोटिफिकेशन के अनुसार, लेकिन नए इन्होंने जो इंक्रीज किया सीटों को तो सात सौ तिरपन कर दिया मेरे भाई, यानी कि छः सौ अंठानवे से सीधे यानी पचपन सीटें इन्होंने इंक्रीज कर दिया। किसमें? फिटर में। यानी कि अब सोचो कि पहले नौकरी लगने वाली थी कितने लोगों को? छः सौ अंठानवे को, लेकिन अब पचपन लोगों को और लगने वाली है। यानी कि किसका भाग जगने वाला है, चाहे वो ओबीसी से हो, चाहे जनरल से हो, चाहे एससी से हो या एसटी से हो। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ने सोच ही लिया है कि अगर जो बच्चा मेहनत कर रहा होगा, जो लगातार पढ़ रहा होगा, हम भैया उसको नौकरी दे देंगे। आप बस केवल पढ़ते रहो। और सबसे अच्छी बात यह है कि एनपीसीआईएल के अनुसार ही इसका पेपर पैटर्न सेम है, यानी कि nuclear power corporation India limited NPCIL, ठीक है। तो उसी के अकॉर्डिंग बातें हम भी हम करेंगे, क्योंकि उसका पैटर्न इसका पैटर्न सब कुछ सेम है, उसी चीज़ को भी फॉलो करता है, सेम चीज़ों को भी फॉलो करता है। तो हालांकि बार्क एटॉमिक सेंटर का ये इतनी ज़्यादा जो वैकेंट आई, तो हम लोग पहली बार इतना ज़्यादा इस पर ध्यान दे रहे हैं, क्योंकि आप आप समझ सकते हैं कि इसके पहले इतनी ज़्यादा वैकेंट नहीं आती थी यहाँ से, लेकिन अब वैकेंसी आ रही तो हम लोगों का भी ध्यान उधर जा रहा है। तो ऐसे मैं बात करूँ श्रीमान जी, तो टर्नर की तो 220 है और उस समय टर्नर कितनी थी? 213, यानी कि लगभग आप मान के चलिए कि तेरह चार सत्तर तीन, यानी कि सात सीट इन्होंने टर्नर के लिए बढ़ा दिया। फिर ऐसे ही इन्होंने वेल्डर की बात मैं करूँ तो 100 सीट हो गई है, तो उस टाइम कितनी थी वेल्डर के लिए? निन्यानवे, यानी एक सीट उन्होंने बढ़ाया। मैकेनिक के लिए अट्ठारह थी, तो यहाँ पर इन्होंने कितना कर दिया मैकेनिक के लिए भाई? मैकेनिक के लिए इन्होंने किया है आ, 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 कितना था भैया ये वेल्डर, मैकेनिक और टूल मेंटेनेंस का ना बहुत बढ़ा दिया इन्होंने भैया, जीरो एक चार तेरह था। हाँ मैकेनिक और टूल मैकेनिक भैया आ जाओ, मैकेनिक और टूल मैकेनिक इन्होंने नहीं बनाया है क्या? इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक इंस्ट्रूमेंट अलग अलग इन्होंने कर दिया है। हमको लग रहा है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, देखिए इसमें पहले था क्या, मैकेन मैकेनिक मशीन का था, तो मैकेनिक मशीन का कितना इन्होंने इंक्रीज किया भैया इन्होंने, instrument mechanic, refrigerator, air compressor, draughtsman, plant operator, electrician का इन्होंने किया है मेरे भाई चार सौ अट्ठारह। पहले कितना था इलेक्ट्रीशियन का? तो पहले इलेक्ट्रीशियन का था तीन सौ निन्यानवे। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक देखो नीचे लिखा गया है दो सौ छब्बीस था, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक का दो सौ छब्बीस था, इन्होंने कुछ कम कर दिया क्या? हाँ नहीं बढ़ाया है। देखो दो सौ तैंतीस <coughs> देखिए यहाँ लिखा इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक पहले 226 था, अब कितना हो गया भैया आपकी 233 हो गई है। कितनी हो गई है? 233 हो गई है, ठीक है। तो ऐसे ही इन्होंने इंक्रीमेंट हर वैकेंसी में इन्होंने बढ़ाया है, तो लगभग जो सीट है वो बढ़कर आपको मिली। तो इसका मतलब ये है कि भैया फॉर्म लगभग मैंने पहले भी बता दिया था आपको कि लगभग चालीस हज़ार के समथिंग फॉर्म है, और चालीस हज़ार में अगर टेक्निकल की मैं बात करूं तो ये जो देख रहे हैं ना भैया सात सौ तिरपन, चार सौ तेरह, बहुत सीट है, चार सौ अट्ठारह सीट जो है, यानी कि उन्नीस सीट इलेक्ट्रीशियन की बढ़ गई है। और सबसे ज़्यादा सीट पड़ी है फिटर वाले के लिए, मेहरबान है पूरा बार का, वो कह रहा है भैया हम आपको नौकरी देकर मानेंगे, बस केवल आप पढ़ाई करते रहो, है ना। तो आइए हम बताते हैं कि इसका, क्योंकि हमारे पास भी कुछ बच्चों का मैसेज आया था कि सर इसका थोड़ा सा बता दीजिए कि एग्जाम एक ही दिन होगा, कैसे होगा, किस चीज़ का होगा। तो आइए हम बता देते हैं। हालांकि इसमें पहले भी इन्होंने लिखा है कि हम दो पार्ट में पेपर कराएंगे, पार्ट वन और पार्ट टू में। और पार्ट वन और पार्ट टू में इन्होंने कहा कि क्या क्या आप कराओगे पार्ट वन पार्ट टू में। तो पार्ट वन पार्ट टू में आप भी जानते हो मेरे बच्चे कि पार्ट वन जो होने वाला है इसमें क्या है आपका नॉन टेक है। क्या है? नॉन टेक है। और इसमें केवल आपको पास होना जरूरी है। क्या होना है? पास होना जरूरी है, ओनली फॉर आप पास हो जाइए। फिर पार्ट नंबर सेकंड होगा जिसमें आपको ट्रेड से संबंधित पूछा जाएगा, ठीक है, ये हमारा टेक वाला होगा। और ये एक ही दिन दोनों पेपर होगा, यानी कि एक दिन ही दिन पेपर होगा। और मैं पहले बता दूं आपको कि N P C C I L यानी कि nuclear power corporation India limited, same pattern same चीजें, Bhabha atomic research centre BARC, ठीक है। अब तक चूंकि बार्क पे इतनी ज़्यादा वैकेंट नहीं आई थी, लेकिन अब जाकर आई है इतनी वैकेंट, मतलब इस पर थोड़ा सा हम लोग अब ध्यान देना शुरू किए हैं, या फिर आप कह सकते हो कि इतनी ज़्यादा वैकेंसी बहुत कम देखने को मिलती थी भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर से। तो ये एन पी सी एल क्या करता है भैया, एक ही दिन एग्जाम करवाता है आपका, पार्ट वन पार्ट सेकंड में सेम पैटर्न है, सेम सिलेबस है। तो मैं एन पी सी I L के आधार पर बता रहा हूँ, अभी बार के आधार पर तो हम कंफ्यूजन मतलब नहीं कह सकते, लेकिन अभी उन्होंने जो दिया है जो कि हम एग्जाम आपका एक ही दिन कराएंगे तो एक दिन में करा लेंगे। और इसमें आपको केवल पास होना जरूरी है। जब आप पास हो जाओगे तो आप इसके लिए क्वालिफाई हो जाओगे पार्ट सेकंड के लिए। और पार्ट सेकंड में अगर आप पास करते हो तो ठीक इसके बाद हमारा स्किल टेस्ट होगा। क्या होगा भैया आपका? स्किल टेस्ट होगा, यानी कि जिसमें आप प्रैक्टिकली आप कह सकते हो एक तरह से, जैसे मान लीजिए मोटर, जनरेटर, ट्रांसफार्मर, जो भी चीज़ें होंगी, अगर आप अगर नहीं अभी तक इस पे स्किल टेस्ट पे ध्यान दे रहे हैं मेरे बच्चे, तो आप जाइए जो भी आपके आसपास जो भी फॉर्म वगैरह, जैसे मोटर है, जनरेटर है, जहाँ पर बनता बिगड़ता हो जाकर वहाँ पर कुछ सीख लीजिए अगर आपके पास खाली टाइम है। फिर आप फिर आप आपके पास जो नज़दीकी पावर स्टेशन है वहाँ पर जाकर कुछ चीज़ों को सीख लीजिए। थोड़ा सा आप अपना भागा दौड़ा करिए, चूँकि आप भी जानते हैं कि आईटीआई के भाई बच्चे, कई बच्चों ने फॉर्म भरा होगा, तो आईटीआई में जो हमारे जो प्रैक्टिकली नॉलेज उतनी नहीं मिल पाती है, तो आप जाकर जो भी आपके नज़दीकी जो भी हो, सब स्टेशन हो या फिर कोई फॉर्म हो, या फिर जहाँ पर आपको कोई जैसे मोटर है, जनरेटर है, या फिर आप जाकर सर से रिक्वेस्ट करिए अगर कोई आईटीआई कॉलेज अच्छा सा हो तो सर हमारा, हमने फॉर्म भरा है, हमको थोड़ा सा मोटर संट मोटर के बारे में बता दीजिए, जो डीसी जो भी है प्रैक्टिकली आप लोग सीख लीजिए, आपको तो पता ही पता है मेरे भाई, आप तो जागरूक ही हैं, वो आपको सीखना है। तो अब बात फंस रही है कि सर जी जो स्किल टेस्ट होगा ये कैसे क्या होगा, तो बता दूं आपको पार्ट वन में पास होना जरूरी है और आपका जो पार्ट सेकंड होगा वो टेक्निकल होगा, जब आप इसको क्वालिफाई करेंगे, जब इसको पास करेंगे। और बता दूं हो सकता है मे बी एनपीसीआईएल तो इसी दिन रिजल्ट दे देता है, इसी दिन ही रिजल्ट दे देता है, हो सकता है कि आपका BARC भी इसी दिन रिजल्ट दे दे। एनपीसीआईएल जो होता है एक ही दिन में पार्ट वन करवाता है, पार्ट टू करवाता है और एक ही दिन में रिजल्ट दे देता है, और उसी का पैटर्न है, उसी का सिलेबस है। कौन? भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। तो हो सकता है मैं भी आपको उसी दिन देखने को मिल सकता है, उसी दिन शाम को रिजल्ट आ जाए, और जैसे रिजल्ट होगा हो सकता है कि नेक्स्ट दिन स्किल टेस्ट के लिए आपको भेज दिया जाएगा कि भाई आपका, अब जरूरी नहीं कि उसी दिन होगा, मतलब आपको एक जारी कर देंगे कि दो दिन या चार दिन के बाद, तीन दिन के बाद, पाँच दिन के बाद आपका स्किल टेस्ट यहाँ पर होगा, क्योंकि एनपीसीआईएल ऐसे ही करता है, एनपीसीआईएल ऐसे ही करता है। तो हमारे पास अभी इसका कोई एग्जैक्ट कोई ये नहीं कह सकता कि नहीं इसी दिन होगा, कैसे होगा, ये तो केवल और केवल BARC जानता है कि हम कब करवाएंगे, ठीक है। तो आप कंफ्यूजन ना होइए। अभी तो मैं एक कहूँगा आपसे मेरे बच्चे डियर कि अभी आप इस पर फोकस करो, नॉन टेक पढ़ो, टेक पे जो क्लासेस डेली लाइफ चल ही चली रही है मेरे बच्चे, उस पर ध्यान दीजिए आप। उसके बाद जब आपका होगा तो हो सकता है उस दिन रिजल्ट आएगा, तो आप स्किल टेस्ट के लिए आगे बढ़ेंगे। और बहुत ज़्यादा वैकेंसी है, अगर आप इलेक्ट्रीशियन की बात करें तो 418 सीट है, बहुत मायने रखता है। और नंबर आप मैं कहूँ तो बहुत कम है, मतलब एक तरह से कह सकते हो मेरे बच्चे कि इतना कंपटीशन नहीं है बाहर में, क्योंकि सबसे बड़ा क्राइटेरिया बन गया हमारा एज 22 साल, ठीक है। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को विजिट कर लीजिए, यानी अगर आप देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन जो होता है यानी कि आइकन को उसको दबा लीजिए, ताकि आपको इस तरह की वीडियो, इस तरह से इन्फॉर्मेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। और एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ कि अगर आप आईटीआई से इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से हैं, अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो हमारा एक बैच है अड्डा, आप ऐप डाउनलोड करिए, वहाँ से जाइए इलेक्ट्रिकल पे, और इलेक्ट्रिकल से आप iti adda पर जाएंगे तो वहाँ पे आपको हमारा निचोड़ बैच आपको मिलेगा। और किसी प्रकार की इंक्वायरी अगर है तो आप कॉल भी कर सकते हैं, पूछ भी सकते हैं। तो आप जाइए वहाँ पर, ठीक है, वहाँ से आप कोर्स को परचेज कर लीजिए। और वहाँ पर कोड लगाना मत भूलिएगा, वाई आठ सौ पैंतीस, वाई आठ सौ पैंतीस, ठीक है, आप वाई आठ सौ पैंतीस कोड लगाइए तो आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो भैया आप सभी को यही सूचना देना था। हाँ, और एक चीज़ बता देता हूँ आपका, इसका एग्जाम डेट, एग्जाम डेट जो अभी इसका जो एन पी BARC का है, अभी आपको पता है कि कुछ दिन पहले ही, कुछ दिन पहले ही एग्जाम सिटी वगैरह इन्होंने चूज कर लिया था। तो जो एग्जाम की संभावना सितंबर तो चल ही रहा है, सितंबर लास्ट, सितंबर लास्ट या फिर आप अक्टूबर मान के चलो। तो मैं अब मोटी मोटा बात करूं तो अक्टूबर हद है, अक्टूबर हद है, सितंबर अक्टूबर में आपका एग्जाम देखने को मिल जाएगा।
और आपको भी पता है कि जब भी एडमिट कार्ड आएगा तो दो चार दस दिन पहले ही आपको सूचना मिल जाएगी मेल या मोबाइल के माध्यम से। बाकी अगर कुछ भी ऐसा सूचना होगा तो हम ज़रूर आपको बताएंगे। तो बस आपको यही एक सूचना देना था मेरे भाइयों कि भैया आप सभी के लिए बहुत खुशखबरी की बात है कि एनपी BARC में हमारी जो सीट है, नंबर ऑफ सीट है, वो बढ़ गई है। तो ये अच्छी बात है भाई, आपका कंपटीशन यानी कि कुछ और बच्चों का सिलेक्शन होगा <laughs> है ना। तो ठीक है, बस आपको यही सूचना देना था। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, जय हिंद, जय भारत।